ये खस्ता परतदार mathri आपको देख करके लगेगा ना कि मैंने मैदे से बनाई है, लेकिन मैंने इसमें थोड़ा सा भी मैदे का यूज़ नहीं किया है। इसे मैंने मूंग दाल और गेहूं के आटे से बनाई है, जो कि बहुत ज़्यादा खस्ता लग रही है। देख करके ही आपको मालूम चल रहा होगा। और ये टेस्टी के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा हेल्दी भी बनने वाली है। तो मैंने यहाँ पर आधा कप मूंग दाल लिया है। इसे मैंने एक से डेढ़ घंटे पहले भीगने के लिए रख दिया था, मतलब एक दो बार धो लिया था, उसके बाद मैंने इसे भिगा लिया है। वैसे मूंग दाल भीगने में ज़्यादा टाइम तो नहीं लगती है, एक से डेढ़ घंटे में आराम से भीग जाती है। अब क्या करेंगे, पानी हटा लेंगे और सिर्फ दाल को मिक्सर के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, इसे ग्राइंड करेंगे। तो बिना पानी के जितना ग्राइंड होता है ग्राइंड कर ले। हल्की सी वैसे दरदरी ही रखनी है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है। अगर आपको mathri जो है तीखी बनानी हो, मैंने वैसे प्लेन बनाई है, तीखी नहीं बनाई है। अगर आपको तीखी mathri बनानी हो ना तो आप यहाँ पर एक से दो हरी मिर्ची ऐड कर दें। अब देखिए दाल यहाँ पर पिस गई है, दानेदार है, बहुत ज़्यादा फाइन नहीं है। तो इसी तरह का दाल चाहिए आपको, बिल्कुल भी इसमें पानी ऐड नहीं करना है, नहीं तो बहुत ज़्यादा आटा ऐड करना पड़ेगा। अब क्या करना है कि इसे हम निकाल लेंगे एक बड़े से परात में, ताकि उसमें आटा गूँथने में आसानी रहे। अब क्या करेंगे कि इसमें डालेंगे खड़ा जीरा, साथ ही डालेंगे इसमें कलौंजी, जिसे कि मंगरेला भी बोलते हैं। अब डालेंगे इसमें टेस्ट के लिए हींग, इससे इसका फ्लेवर अच्छा आता है। साथ ही डालेंगे इसमें अजवाइन। दाल की किसी भी चीज़ में अजवाइन थोड़ी सी ऐड कीजिएगा ना तो डाइजेशन के लिए अच्छी रहती है। तो, तो हाथों से क्रश करके ऐड किया है मैंने। साथ ही डाल देंगे इसमें थोड़ा सा हल्दी और कसूरी मेथी डाल रही हूँ मैं यहाँ पर, इससे इसका फ्लेवर और भी अच्छा आएगा। हाथों से हल्का सा क्रश करके डालें। तीखी mathri बनाना हो तो आप इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर सकते हैं, काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच आमचूर का पाउडर डाला है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ वन बाय फोर कप बारीक वाली सूजी। अगर आपके पास मोटी सूजी हो ना तो उसे आप एक बार मिक्सर में ग्राइंड कर लें, उसके बाद आप इसमें ऐड करें। अब mathri को खस्ता बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो छोटे चम्मच घी। इतना घी काफ़ी रहेगा, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करना है। उसके बाद इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो मैंने एक छोटा चम्मच नमक ऐड किया है। अब एक पिंच मैं डाल रही हूँ इसमें खाने का सोडा, बस इतना ही डालना है, इससे ज़्यादा नहीं डालना है। इससे जो mathri है ना बहुत ज़्यादा खस्ता बन करके तैयार होगी। अब यहाँ पर सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है एक बार, उसके बाद इसमें आटा ऐड करना है। तो मैंने यहाँ पर स्टार्टिंग में थ्री बाय फोर कप आटा लिया और थोड़ा थोड़ा करके आटा डालेंगे। वैसे आपको इतने से मिक्सचर में पूरे एक कप आटा का यूज़ हो जाएगा। अगर आप आटा नहीं डालना चाहते तो थोड़ा बहुत आप चावल का आटा भी डाल सकते हैं। आपको मन हो तो आप सूजी स्किप करके सिर्फ आटा भी ऐड कर सकते हैं, उससे भी ये हो जाएगी। थोड़ा थोड़ा करके आटा ऐड करें और इसका ना सख्त आटा गूँथ करके तैयार करना है।
आटा नरम नहीं होना चाहिए, जैसे कि हम रोटियां बनाते हैं वैसा नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा मतलब हार्ड टाइप का होना चाहिए, जैसे कि खस्ता मतलब mathri वगैरह रहता है, थोड़ी सी खस्ता रहती है तो ज़्यादा अच्छी बनती है। अब इसे ढक के रख देंगे पाँच मिनट तक के लिए, ताकि जो सूजी है ना थोड़ी सी फूल जाए। अब मैंने लिया यहाँ पर एक बाउल, उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच घी, जो कि हम बीच में लगाएंगे mathri के, तो mathri फ्लेकी बनेगी। साथ ही दो चम्मच मैंने इसमें गेहूं का आटा ऐड किया है और इसका ना इस तरह से मतलब मिक्सचर रेडी कर लेंगे। आटा भी यहाँ पर अच्छे से थोड़ा सा फूल गया है, तो वापस से हम क्या करेंगे, इसे थोड़ा सा गूँथ लेंगे ताकि थोड़ा सा स्मूथ हो जाए। वैसे बहुत ज़्यादा हार्ड अगर आपको लग रहा है थोड़ा सा आप इसमें पानी डाल के इसे सॉफ्ट भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। उसके बाद इसकी लोई ले ले, अपने अकॉर्डिंग जितना बड़ा आपको लोई लेना है, बेलना है वैसे ही। तो अब क्या करेंगे, इसे बेलेंगे। पतला बेलिएगा, जितना पतला हो सकेगा उतना पतला बेलिएगा तो mathri उतनी ज़्यादा फ्लेकी लगेगी खाने में। अब मैंने यहाँ पर इस तरह से छोटे साइज़ के एक बाउल लिया है, मतलब कटोरी, उससे मैं यहाँ पर कट कर रही हूँ। आप चाहें तो स्क्वायर में भी बना सकते हैं या फिर आपको इस तरह से राउंड पसंद हो तो राउंड बना ले, वैसे कटोरी से एकदम बेस्ट रहता है। अब इस तरह से राउंड राउंड कट कर लेंगे ना, आप चाहें ना तो इस तरह से इसे ऐसे ही प्लेन प्लेन भी मतलब तल सकते हैं। इस तरह भी mathri बनाई जा सकती है इससे। ये भी बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनेगी, बस ये मतलब परतदार नहीं रहेगी। वैसे मैं परत वाली बना रही हूँ। तो जो एक्स्ट्रा आटा है ना उसे अब हम हटा लेंगे, राउंड कट कर लिया है मैंने। और इस तरह से जो हमने घी और आटे का जो मिक्सचर बनाया था ना उसे बीच में लगाएंगे, ऐसे ही वो फोल्ड कर लेंगे, वापस से थोड़ा सा मिक्सचर लगाएंगे और इसे इस तरह से रे, रेडी करेंगे। मतलब बेसिकली हमें जो पराठा वाला शेप है ना, ट्रायंगल वाला पराठा, वही रेडी करना है यहाँ पर। इसे देखने में बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और बहुत ज़्यादा खस्ता भी बनती है। वैसे पापड़ी भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इसी तरह से जान मैंने यहाँ पर सारे मतलब मठरियाँ यहाँ पर रेडी कर ली है बना करके। और ऐसा नहीं है कि आपको टाइम लगता है, बहुत फटाफट से हो जाती है प्रोसेस। तेल गर्म किया है मैंने और तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, नहीं तो जो अंदर से मठरियाँ सीकेंगी नहीं। तो फ्लेम को लो ही रखिएगा स्टार्टिंग में और तेल को बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना। उसके बाद मैंने यहाँ पर सारी मठरियाँ डाल दी हैं एक एक करके। धीरे धीरे इसके लेयर्स एकदम खुलना स्टार्ट हो जाएंगे और बहुत ज़्यादा फ्लेकी लगेंगे देखने में भी और खाने में भी। तो मैंने पहले जितना रेडी किया उतना मैंने सारा डाल दिया, बाकी मैं जब तक वो फ्राई हो रहा है ना इस तरह से हम बाकी के भी रेडी कर लेंगे। तो जब ये अच्छे से सुनहरे कलर के हो जाएंगे ना तो हम इसे निकाल लेंगे। देखिए कितनी ज़्यादा फ्लेकी लग रही है देखने में, और इसे खा कर के कोई नहीं बताएगा ना कि ये मूंग दाल की बनी हुई है, आटे की बनी हुई है। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगती है, बहुत बहुत। अगर आपके पास एयर फ्रायर होना तो आप उसमें भी इसे सेक सकते हैं, तो विदाउट ऑयल की ये रेडी हो जाएगी।
हाँ, थोड़ा बहुत तो घी लगेगा मोयन के लिए, बट ये विदाउट फ्राई किए भी रेडी की जा सकती है अगर आप एयर फ्रायर वगैरह में रेडी करना चाहते हैं तो। तो यहाँ पर सारी मठरियाँ रेडी हो गई है। आप इसका आवाज़ सुनिए, आपको आवाज़ सुनकर के ही पता चल रहा होगा ना कि कितनी ज़्यादा क्रिस्पी है। बहुत ही इजी फटाफट से बनने वाली स्नैक्स है। आप बच्चों को दे सकते हैं या फिर चाय के साथ खा सकते हैं, एकदम परफेक्ट लगती है। मार्केट वाला थोड़ा सा अवॉइड करें और इस तरह से घर में हेल्दी टेस्टी स्नैक्स बना करके तैयार करें। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।